हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे होंगे और तैयारी आपके अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो अभी bpsc की तरफ से आज के डेट में एक अपडेट दिया गया है और जो अड़सठवीं bpsc है, जो पीटी के लिए एग्जाम आप लोग अप्लाई किए थे फॉर्म, तो उसमें बहुत सारे कैंडिडेट का यानी लगभग सात सौ इकहत्तर कैंडिडेट का फॉर्म जो है वो रिजेक्ट कर दिया गया है और यहाँ पर ऑफिशियल नोटिस उसके रिगार्डिंग जारी किया गया है। तो चलिए फटाफट देख लेते हैं कि इनका किनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है और आगे उनको क्या करना है। तो चलिए सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं। तो यहाँ पे साथियों देख सकते हैं कि हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे bpsc के बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन के, और आज के डेट में देखेंगे तो यहाँ पे तीन नोटिस जारी किए गए हैं। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट नोटिस हम लोग के लिए है अड़सठवीं के लिए, तो उसको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं आज के डेट में इंपॉर्टेंट नोटिस और sixty eight combined preliminary competitive examination. उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो list of ineligible under age over age candidates. तो चलिए इसको डाउनलोड करते हैं, फिर आगे देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये है बिहार लोक सेवा आयोग का और ये आवश्यक सूचना। अड़सठवीं संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा हेतु प्रकाशित विज्ञापन में न्यूनतम उम्र अधिकतम उम्र सीमा की गणना हेतु निर्धारित कट ऑफ डेट दिनांक एक आठ दो हज़ार बाईस के अंतर्गत नहीं होने के कारण कुल सात सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों को अंतर्निहित किया गया है। यानी देख सकते हैं कि जो डेट था, कट ऑफ डेट था एज के लिए, मतलब आपका जो मिनिमम एज है और मैक्सिमम एज है वो काउंट कब किया जाएगा, तो एक अगस्त 2022 के अनुसार काउंट किया जाएगा। उसी के अनुसार आपका मैक्सिमम और मिनिमम एज के अंदर में होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे सात सौ इकहत्तर अभ्यर्थियों का ये प्रॉब्लम पाया गया है जिनका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। उक्त सूची आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं, यहाँ पे triple W dot B P S C dot B H dot N I C dot in पर प्रदर्शित की गई है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो अंतर्निहित उम्मीदवार अपनी अनर्हता पर यदि कोई आपत्ति आवेदन समर्पित करना चाहते हैं तो साक्ष्य प्रमाण के साथ अधोहस्ताक्षरी के पदनाम से सिर्फ आयोग के email B P S C P A T hyphen B I H at the rate N I C dot in पर दिनांक सत्ताईस एक दो हज़ार तेईस तक आवेदन भेज सकते हैं। उक्त तिथि के बाद प्राप्त होने वाले आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं सिग्नेचर किया गया है। देखिए, कहने का मतलब ये है कि जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है, अगर उनको लगता है कि नहीं मेरा हर चीज़ ठीक है और ये गलती से मेरा फॉर्म रिजेक्ट लिस्ट में आ गया है, तो उनको करना क्या है कि आपको उसका प्रूफ देना है कि आपका फॉर्म क्यों ना रिजेक्ट किया जाए। मतलब कि आपका एज जो ओवर एज नहीं है या मिनिमम एज नहीं है, तो उसका साक्ष्य देना होगा। और उस साक्ष्य को आपको यहाँ पे ईमेल ध्यान से देख लीजिए आप लोग, B P S C P A T hyphen B I H at the rate N I C dot in को इस पर आपको मेल करना है उसको कि मेरा फॉर्म रिजेक्ट नहीं होना चाहिए क्योंकि ये मेरा प्रूफ है और प्रूफ देना है। उसके बाद सत्ताईस के अंदर में आपको भेज देना है, मेल कर देना है। उसके बाद आपका अगर भेजते हैं तो कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं कि आप कैसे लिस्ट देखेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये sixty eight combined preliminary competitive examination list of under age candidates less than twenty years of age as on एक आठ दो हज़ार बाईस, यानी एक आठ दो हज़ार बाईस के अनुसार जिनका मिनिमम एज बीस साल होना चाहिए वो नहीं है, तो उनका फॉर्म यहाँ पे रिजेक्ट किया गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कैंडिडेट का यहाँ पे दिया गया है शोभा कुमारी और सत्यम शेखर, दोनों मेल फीमेल हैं यहाँ पे और बीसी कैटेगरी से हैं और इनका एज यहाँ पे है जो डेट ऑफ बर्थ 2002 का है, तो ये इसके अंतर्गत इनका मिनिमम एज उतना नहीं हो पाया है, तो इसलिए इनका यहाँ पे रिजेक्ट किया गया है। ऐसा ही यहाँ पे देखेंगे तो list of over age candidates general and E W S male more than thirty seven years of age as एक आठ दो हज़ार बाईस, यानी जिनका थर्टी सेवन, क्योंकि जनरल को छूट नहीं मिलता है और ई डब्ल्यू एस को, तो सैंतीस साल के बाद भी फॉर्म अप्लाई कर दिए हैं ये लोग। जैसे कि देख सकते हैं सूरज कुमार सिंह, कुमुद रंजन, ऐसे जो भी कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे इनका फॉर्म रिजेक्ट किया गया है। तो आप लोग चेक कर लीजिएगा यहाँ पे कि आपका नाम है कि नहीं। इसके लिए सिंपली करना क्या है आपको कि यहाँ पे आपको एक सर्च का ऑप्शन दिख जाएगा, तो यहाँ पे अपना नाम सर्च करेंगे, अगर इसमें मिल जाता है आपका नाम तो समझिए कि आपका फॉर्म रिजेक्ट है। अगर आप गलती से आपका रिजेक्ट हो गया है तो जो मैं तरीका बताया हूँ आप मेल कीजिए, आपका फॉर्म को सुधार कर दिया जाएगा। I hope सारा डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। तो चैनल अपने तो चैनल फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।